अब भी वक्त है, अपने आप को कानून के हवाले कर दो।
जिस कानून ने आपको मेरे लिए अजनबी बना दिया, मैं अपने आप को उस कानून के हवाले कैसे कर सकता हूं?
आज मैं एक बाप की हैसियत से तुम्हें समझा रहा हूं, कल एक पुलिस अफसर की हैसियत से मैं तुम्हारे साथ न कोई रियायत कर सकूंगा न हमदर्दी।
उन्नीस सौ बयासी की फिल्म शक्ति किसे याद नहीं है। अभिनय के दो महारथी एक साथ सिल्वर स्क्रीन पर एक्टिंग करते हुए नजर आए। फिल्म शक्ति में एक्टिंग से ज्यादा उसकी स्क्रिप्ट की चर्चा हो रही थी, जिसे अपने समय की सबसे बड़ी राइटर्स की जोड़ी सलीम जावेद ने लिखी थी। फिल्म शक्ति लिखकर एक दिन जावेद अख्तर ने सलीम खान से कहा कि वो अब आगे से अलग फिल्म करना चाहते हैं, यानी सलीम जावेद की जोड़ी टूटने का समय आ गया था। जावेद सलीम को दरवाजे तक छोड़ने आने लगे तो सलीम ने उन्हें रोककर कहा कि सलीम अभी इतना बूढ़ा नहीं हुआ कि वो अकेला चल ना सके। अलग होकर दोनों ने अपनी अपनी कलम चलाना शुरू किया और नई फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखने लगे। जावेद अख्तर ने एक कहानी लिखी। उन्होंने अपने किरदार विजय को अर्जुन का नाम दिया। अर्जुन भी समाज और सिस्टम से विद्रोह करता है। जावेद अपने अर्जुन को लेकर rahul ravail के पास पहुंचे। अर्जुन के लिए Sunny Deol का चुनाव हुआ। फिल्म के निर्माता करीम मोरानी थे, जो Sunny Deol को लेकर बेताब बना चुके थे। फिल्म अर्जुन की स्क्रिप्ट में डॉन दाऊद से लेकर एक मामूली से चपरासी के करप्शन का ताना बाना बुना हुआ था। फिल्म अर्जुन का गीत संगीत तैयार होने लगा। इन दिनों जावेद अख्तर स्क्रिप्ट के साथ फिल्म के गाने भी लिखने लगे थे। उनका गीत लिखने का सिलसिला फिल्म सिलसिला से शुरू हुआ था। फिल्म अर्जुन में संगीत के लिए आर डी बर्मन को चुना गया। इससे पहले rahul ravail Raj Kapoor के साथ डेक्कन क्वीन में बैठकर मुंबई सीएसटी से पूना जा रहे थे। rahul ravail के बारे में यह बताना जरूरी है कि वो राज कपूर की टीम में असिस्टेंट डायरेक्टर के रूप में काम करते थे और राज कपूर ज्यादातर फिल्मों को पूना में शूट करते थे। ये किस्सा उस समय के बारिश के दिनों का है। मुंबई सीएसटी से निकलते ही rahul ravail को एक नजारा देखने मिला जो उनकी आंखों में उतर गया था और rahul ravail ने उस नजारे को अपनी फिल्म का सीन बनाने का फैसला कर लिया था। मॉनसून का समय था, जोर की बारिश हो रही थी। ट्रेन एक जगह रुकती है। rahul ravail खिड़की से बाहर देखते हैं कि सड़क पर छाते से छाते टकरा रहे हैं। दूर से देखने पर सिर्फ छाता ही दिखाई दे रहा था। छाता पकड़ने वाले इंसानों के चेहरे दिखाई नहीं दे रहे थे। ये नजारा उनके दिमाग में छप गया। फिल्म अर्जुन का एक क्रांतिकारी सीन इन्हीं छातों से निकलने वाला था। अर्जुन के इस आइकॉनिक सीन को बनाने के पीछे एक और घटना थी। rahul ravail ने बताया था कि वो अपनी पत्नी के साथ किसी काम से कहीं जा रहे थे। तभी एक भयावह सीन उनके सामने आया। एक आदमी हाथ में नंगी तलवार लिए भाग रहा था, जैसे किसी का पीछा कर रहा हो। ये समय भी बारिश का ही था।
ये दोनों सीन मर्ज करके rahul ravail ने अपना सीन क्रिएट कर लिया। वैसे तो Arjun की अधिकांश शूटिंग स्टूडियो में हुई थी, लेकिन इस सीन के लिए rahul ravail को आउटडोर जाना पड़ा। इसके लिए 1000 जूनियर आर्टिस्ट को बुलाया गया। सबके हाथों में दो-दो छाते दिए गए। अब टॉप एंगल से देखने पर सिर्फ छाते ही दिखाई दे रहे थे। rahul ravail भी यही चाहते थे कि उनका कैमरा छातों से भर जाए। rahul ravail ने इस सीन को 8 कैमरों से शूट किया। 3 मिनट का यह सीन शूट करने में 2 दिन लग गए। शूटिंग के समय बहुत सी प्रॉब्लम्स आने लगीं। कभी विलन की तलवार से छाते फट रहे थे तो कभी छातों की नोक क्राउड की आंखों में चुभ रही थी। बड़ी मुश्किल से यह क्लासिक सीन शूट हुआ। 126 शॉट्स का यह सीन जब एडिटिंग टेबल पर आया और rahul ravail ने इसे अपने गुरु राज कपूर को दिखाया तो उन्होंने 1 सेकंड की देर किए बिना बता दिया कि यह सीन 7 कैमरों से शूट हुआ है। लेकिन rahul ravail ने तो शूटिंग 8 कैमरों से की थी। बाद में पता चला कि राज कपूर की बात सही है, क्योंकि शूटिंग के दौरान एक कैमरा बंद हो गया था। फिल्म Arjun रिलीज होकर सिनेमा घरों तक पहुंची। जबरदस्त कामयाबी ने सबके हौसले बुलंद कर दिए। Arjun ने एक नए कलाकार से परिचय कराया। उसका नाम परेश रावल था। फिल्म Arjun की सफलता यही बता रही है कि Arjun का सब्जेक्ट कल आज और कल के लिए है। MSK Digital ऐसी कालजयी फिल्म के लिए rahul ravail को हार्दिक बधाई देता है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल MSK Digital को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।